Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture videos लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे एट्थ स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का। दोस्तों, जो हमने न्यू चैप्टर की शुरुआत की थी ऑलरेडी, जिसका नाम है chapter number seven Non Cooperation Movement. तो आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर थ्री आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों यार, आपको याद होगा अगर कि हमने इस चैप्टर की शुरुआत की थी और बेसिक मीनिंग क्या था चैप्टर का, Non Cooperation Movement में किस प्रकार गांधी जी ने किस प्रकार सत्याग्रह की शुरुआत की थी। हमने देखा कि वो कैसे साउथ अफ्रीका में थे पहले, वहां पे उन्होंने क्या स्ट्रगल किया, फिर वो जब इंडिया में आए उन्होंने देखा इंडिया का हाल, फिर उन्होंने शुरुआत किया कि हम सत्य, अहिंसा और सच के मार्ग पे चलेंगे, सच के रास्ते पे चलेंगे, सत्याग्रह के रास्ते पे चलेंगे और हमारा इंडिपेंडेंस को हासिल करने की कोशिश करेंगे। तो उन्होंने बहुत सारे सत्याग्रह किए, जैसे हमने प्रीवियस लेक्चर्स में डिस्कस किया, चंपारण सत्याग्रह हो गया, खेड़ा सत्याग्रह हो गया, फिर कैसे वर्कर्स लोग को उन्होंने न्याय दिलाया। फिर हमने पढ़ा था राउलो राउलोट एक्ट्स के बारे में कि किस प्रकार जो काला कानून आया था, बहुत ही खतरनाक था ये चीज़, और इसके वजह से जलियांवाला बाग मसैकर हुआ था। लगभग यार more more than four hundred peoples were died on the spot. अंधाधुंध गोलीबारी की गई थी जलियांवाला बाग में, मैंने आपको स्टोरी बताया था। तो ये सब चीज़ जानो दोस्तों, अगर आपने नहीं देखा है ना पुराने वीडियोस, इसके पहले के lecture videos, जाओ देखो इस चैप्टर के, बहुत ही इंटरेस्टिंग है और आपको पता चलेगा कि यार हमारे हिस्ट्री में कितने सारे लोगों ने अपना जान का बलिदान दिया है, तब जाके आज हम लोग यहाँ पे खड़े हैं, इंडिपेंडेंस हमें मिला है दोस्तों। ठीक है, तो जरूर से देख लेना, मजा आएगा। और बाकी के जो सब्जेक्ट्स है उसके भी पूरे चैप्टर्स कंप्लीट है हमारे, पूरा साइंस, पूरा मैथ्स, पूरा हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस जो है जितने भी है लाइक मोर देन सिक्सटी परसेंट वो भी कंप्लीट हो चुके हैं। तो प्लेलिस्ट अपडेट करके रख दिया है हमने, बस आपको पढ़ाई करना है, कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर करो। दिवाली वेकेशन अभी चल रही है, इसका मतलब ये नहीं कि आप रेस्ट करोगे, आपको वीडियोस कंटिन्यूसली मिलेंगे हमारी तरफ से। हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, लेकिन आप अपनी तरफ से भी मेहनत जारी रखिएगा, क्योंकि जो व्यक्ति हर वक्त स्ट्रगल करता है, हर वक्त मेहनत करता है, वही सक्सेसफुल इंसान बनता है। ये चीज ध्यान में रखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं, आज क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग। आज हम पढ़ेंगे दोस्तों, सबसे पहला, बहुत सारे मूवमेंट्स थे, जैसे आपने सत्याग्रह के बारे में मैंने बताया, तो वैसे बहुत सारे मूवमेंट्स थे। तो एक मूवमेंट था खलीफत मूवमेंट। तो खलीफत मूवमेंट क्या है इसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। खलीफत मूवमेंट, अब देखो ये खलीफत मूवमेंट क्या है। तो बेसिकली क्या हुआ था कि जितने भी वर्ल्ड में मुस्लिम्स थे, ठीक है ना, मुस्लिम्स थे जितने भी, तो उन्होंने जो टर्की के जो रूलर थे, टर्की के रूलर कौन, जो उस वक्त जो टर्की जो देश था उसके जो राजा थे, उनको यहाँ पे वो अपना एक लीडर मान चुके थे। यानी कि पूरे वर्ल्ड के मुस्लिम्स का जो नेतृत्व बोलते हैं हम लोग, यानी कि जो लीडरशिप जो बोलते हैं वो कौन कर रहा था, वो कर रहा था टर्की का रूलर, ठीक है। तो उन्होंने मान लिया था। अब यहाँ पे इनका ओपिनियन ये था कि हम किस प्रकार एक साथ मिलके हम ब्रिटिशर्स के खिलाफ आंदोलन करेंगे। मतलब इनका ये था खलीफत मूवमेंट में इन शॉर्ट क्या था कि जितने भी मुस्लिम्स थे सब मिलके क्या कर रहे थे, ब्रिटिश के अगेंस्ट में, इंग्लैंड वाले के अगेंस्ट में क्या कर रहे थे, एक तरीके से लड़ाई लड़ रहे थे, एक तरीके से आंदोलन कर रहे थे, ये आप बोल सकते हो, ठीक है ना। और ये कोशिश किया जा रहा था कि जो इंडियन मुस्लिम्स है उनकी सपोर्ट इनको मिल सके। तो नॉर्मली जो ब्रिटिश थे, तो ब्रिटिश ये सोच रहे थे कि अगर इंडियन के मुस्लिम्स भी यहाँ पे मिल गए तो बहुत ज्यादा फैक्टर हो सकता है। तो यानी कि ब्रिटिश लोग ने सोचा कि किस प्रकार हम, क्योंकि ब्रिटिश तो इंडिया के ऊपर राज कर रहा था उस वक्त, तो ब्रिटिश ने सोचा क्यों ना हम इंडिया के जो मुस्लिम्स है उसको अपनी तरफ खींच ले, यानी कि जो सपोर्ट था इंडियन मुस्लिम्स का वो ब्रिटिश चाह रहा था कि हम अपनी तरफ खींच ले। और at the end of the world war, जब वर्ल्ड वार जब खत्म हो रहा था, जो लड़ाइयाँ जो खत्म हो रही थी, वॉर जो चल रहा था, तो खलीफा जो एम्पायर है उसको नुकसान भी नहीं पहुंचना चाहिए, ऐसा भी सोचा जा रहा था। एंड साथ ही में जैसे ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ यहाँ पे, तो इंग्लैंड जो है वो अपने वादे के हिसाब से खरा नहीं उतरा, ठीक है ना। जो उन्होंने बोला था, जो कमिटमेंट दिया था कि हम आ, कोई नुकसान नहीं करेंगे खलीफत मूवमेंट को या फिर खलीफा एम्पायर को नुकसान नहीं करेंगे, तो वो सब चीज़ के ऊपर इंग्लैंड अपनी बातों पे खरा नहीं उतरा। और ये सब हम जानते हैं कि इंग्लैंड कभी भी अपनी बातों पे कायम रहा नहीं आज तक। इंग्लैंड यानी कि जो उस वक्त के ब्रिटिशर्स थे, ठीक है, मैं आज की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ब्रिटिशर्स की बात कर रहा हूँ जो उस टाइम पे थे, ठीक है ना। तो नॉर्मली क्या हो गया कि जो इंडियन मुस्लिम्स थे उसके बीच में बहुत ज़्यादा डिसकंटेंट फैल गया, यानी कि एक तरीके से आ, कुछ अलग अलग बातें होने लगी, बहुत सारे कंफ्यूजन्स क्रिएट हो गए। तो इसके वजह से क्या हुआ, यहाँ पे जो मूवमेंट स्टार्ट हुआ इंडियन मुस्लिम्स द्वारा, तो गांधी जी ने यहाँ पे क्या किया था, एक तरीके से सपोर्ट प्रोवाइड किया था और गांधी जी ने इनको एक तरीके से हैंडल किया था। और यही जो मूवमेंट था मुस्लिम्स के लिए, तो ये मूवमेंट को नाम दिया गया था खलीफत मूवमेंट, ठीक है ना। ये मूवमेंट को क्या नाम दिया था, खलीफत मूवमेंट किया था। और गांधी जी ने सोचा यहाँ पे कि जितने भी यहाँ पे मुस्लिम्स है, तो अगर ये हिंदू, यानी कि हम जो हिंदू है यहाँ पे इंडिया में, जो भारत देश में हिंदू है और जो मुस्लिम्स है हमारे देश में, अगर ये दोनों एक साथ मिल जाए, यानी कि हम हिंदू मुस्लिम्स अगर एक साथ मिलके दोस्तों मिलके ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में आंदोलन करे, जो चीजें करना है हमें वो करे, तो डेफिनेटली हमें जो चाहिए वो मिलके रहेगा, यानी कि आज़ादी जो हमें चाहिए, इंडिपेंडेंस जो चाहिए वो हमें मिलके रहेगा। तो ऐसा गांधी जी का मानना था, सोचना था, थॉट था उनका, ठीक है ना। तो यही चीज़ के लिए यहाँ पे गांधी जी ने खलीफत मूवमेंट को सपोर्ट किया था और एक तरीके से मुस्लिम्स को अपने साथ जोड़ने की कोशिश की थी ताकि हिंदू मुस्लिम एक साथ मिल जाए और ये सब चीज़ के खिलाफ हम लोग जो है आंदोलन कर सकते हैं और in short non cooperation movement की शुरुआत हो सके। और नाम से ही पता चलना चाहिए Non Co-operation Movement मतलब क्या होता है दोस्तों, ये जो वर्ड दिख रहा है आपको नॉन कोऑपरेशन, तो Non Co-operation Movement मतलब क्या होता है, कोऑपरेशन मतलब क्या होता है, सहमति देना। सहमति देना मतलब अगर आपको कोई बोलता है टू प्लस टू फोर है तो आप बोलोगे हाँ टू प्लस टू फोर है, मतलब हम लोग क्या करते हैं, एग्री करते हैं उस बातों पे, कोऑपरेट करते थे ना। आप बोलते हो ना कि काइंडली कोऑपरेट विथ मी, हम लोग बोलते हैं ना ये word kindly cooperate with me, यानी कि आप मेरे साथ सहयोग करो, आप जो हम कर रहे हैं आप हमें हेल्प करो, आप हमारा साथ दो। तो इसमें क्या आ गया, नॉन लग गया। तो नॉन लग गया, इसका मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे जो गांधी जी ने क्रिएट किया था Non Co-operation Movement, यानी कि जो ब्रिटिश लोग जो थे, अभी एग्जाम्पल के तौर पे मैं बात करूंगा कि जो भी ब्रिटिश थे वो हमारे इंडिया पे राज क्यों कर पा रहे थे, क्योंकि यार उनको हमारे इंडियंस का ही सपोर्ट मिला था। मुझे एक बात बताओ, इंडियंस का अगर सपोर्ट नहीं मिलता ब्रिटिश को तो ब्रिटिश अंदर तक घुस पाता क्या इंडिया के, इंडिया के अंदर घुस पाता, ईस्ट इंडिया कंपनी शुरू कर पाता, जो हमने इतना सारा पढ़ा है ईस्ट, पहले तो वो ट्रेड करने के लिए आया, बिजनेस करने के लिए आया, फिर धीरे धीरे उसने अपनी सरकार बना ली, गवर्नमेंट बना ली, यार इंडिया के ऊपर जुल्म करने लगा। तो इंडियंस का सपोर्ट था तभी तो कर पाया ना। इंडिया, इंडिया के कुछ लोग थे जो लालची थे, वो पैसे के लिए एक तरीके से मिल गए उसके साथ, तभी हो पाया ना। तो बाद में अपना उसने पावर दिखा के हमारे इंडियंस के ऊपर ही कंट्रोल करना शुरू किया। लेकिन अगर हम इंडियंस ही कोऑपरेट नहीं करेंगे, नॉन कोऑपरेशन में आ जाएंगे, यानी कि हम कोई भी ब्रिटिश का चीज़ यूज़ नहीं करेंगे, हम ना तो उनके ऑफिस को सपोर्ट करेंगे, ना उनके गवर्नमेंट को सपोर्ट करेंगे, ना उनके स्कूल कॉलेजेस को सपोर्ट करेंगे, हम जाएंगे नहीं, पूरा का पूरा बहिष्कार कर देंगे। बहिष्कार का मतलब क्या होता है, हम बैन कर देंगे, हमको यूज़ ही नहीं करना, जाओ तुमको अपना रखना रखो, हम नहीं यूज़ करेंगे आपका, जाओ, ऐसा वाला। तो इसी को बोलते हैं नॉन कॉपरेशन, मतलब हम लड़ाई झगड़ा नहीं करने, लेकिन शांतिपूर्ण तरीके से हम आपकी चीज़ों को बॉयकॉट कर रहे हैं, यानी कि हम उसको यूज़ नहीं करने वाले। तो इस प्रकार का जो मूवमेंट है यहाँ पे होने लगा। तो नाइनटीन ट्वेंटी में, उन्नीस सौ बीस में क्या हो गया कि एक तरीके से एक मीटिंग कंडक्ट हुई थी, आप बोल सकते हो इंडियन नेशनल कांग्रेस, जो आपको पता है आईएनसी, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस था उस वक्त, तो नागपुर में एक तरीके से सेशन हुआ था, मीटिंग हुआ था एक तरीके से बोल सकते हो। और ये जो आ, आ, आपका जो ये है Non Cooperation Movement है, इसके ऊपर बहुत सारी मीटिंग्स हुई थी, विचार विमर्श हुआ था एंड बहुत सारी चीज़ें हुई थी। तो चित्रन चितरंजन दास एक व्यक्ति थे वहां पे, तो उन्होंने जो Non Cooperation Movement था उसको एक्सेप्ट किया था एक तरीके से, और धीरे धीरे महात्मा गांधी के नेतृत्व में, यानी लीडर कौन थे मेन, महात्मा गांधी थे, तो महात्मा गांधी के नेतृत्व में ये जो Non Cooperation Movement है वो चलते आ रहा था, जिसके वजह से एक डिसाइड हुआ था कि हम ना तो गवर्नमेंट ऑफिसेस को यूज करेंगे, यानी पूरा का पूरा बॉयकॉट कर देंगे गवर्नमेंट ऑफिस को भी, कोर्ट को भी, फॉरेन के सामान, फॉरेन सामान जो बाहर देश से आता था सामान उसको भी यूज नहीं करेंगे, सिर्फ इंडियन यूज करेंगे, गवर्नमेंट के स्कूल्स कॉलेज जो भी हम यूज ही नहीं करेंगे, जाओ तुम बाहर में जाओ ब्रिटिश वाले, ऐसा वाला। तो ये सब चीज डिसाइड हुआ था इस Non Cooperation Movement में under the leadership of Mahatma Gandhi and Chittaranjan Das. ठीक है, ये समझ में आया। अब क्या क्या प्रोग्रेस हुआ, यही जो Non Cooperation Movement जो है इसके अंदर क्या प्रोग्रेस हुआ, progress under non cooperation Non Cooperation Movement, ठीक है, नॉन कोऑपरेशन जो मूवमेंट है इसमें क्या प्रोग्रेस हुआ है ये हम लोग डिस्कस करेंगे। देखो तो अभी प्रोग्रेस की अगर बात करें, Non Cooperation Movement की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या हुआ, Non Cooperation Movement तो शुरुआत हो गया था, लेकिन बहुत सारे जो लॉयर्स थे जैसे कि मोतीलाल नेहरू थे, चित्तरंजन दास जो थे, इन्होंने बॉयकॉट तो कर दिया था कि हम कोर्ट नहीं जाएंगे, क्योंकि वो खुद लॉयर थे, उनका काम तो कोर्ट में जाना ही था, लेकिन वो खुद बहिष्कार कर चुके थे कि हमको कोर्ट नहीं जाना क्योंकि वो ब्रिटिश का कोर्ट है, हम नहीं जाएंगे वहां पर। उन्होंने अपना प्रैक्टिस को भी छोड़ दिया, प्रैक्टिस करना मतलब हम जाते ना कोर्ट में प्रैक्टिस करने लॉयर्स लोग, तो वो भी करना उन्होंने छोड़ दिया। तो यही पीरियड के दौरान बहुत सारे बच्चों ने, स्टूडेंट्स ने भी स्कूल्स को और कॉलेजेस को जो गवर्नमेंट के होते थे, जो ब्रिटिश के स्कूल कॉलेजेस होते थे, उसको भी बॉयकॉट कर दिया, छोड़ दिया यहाँ पे। और बहुत सारे जो नेशनल एजुकेशन के जो स्कीम्स थे यहाँ पे वो चलाए जा रहे थे अपनी तरफ से, एंड साथ ही में बहुत सारे नेशनल स्कूल्स, कॉलेज हो गए, यूनिवर्सिटीज हो गए, वो एस्टाब्लिश किए थे इंडिया वाले, इंडिया की तरफ से ये चीज़ एस्टाब्लिश हो रहा था। और इलेक्शंस को अवॉइड किया जा रहा था, फॉरेन के क्लोथ्स, कपड़े, फॉरेन के मटेरियल्स, ये सभी चीज़ को बॉयकॉट किया जा रहा था। फिर आया नाइनटीन ट्वेंटी वन की बात, उन्नीस सौ इक्कीस में क्या हुआ यहाँ पे कि जो प्रिंस थे किसके, वेल्स के, यानी कि जो ब्रिटिश के जो प्रिंस थे, प्रिंस ऑफ वेल्स, पता ना, इंग्लैंड एंड वेल्स, तो वेल्स जो देश है पता होगा आपको शायद, वेल्स, ठीक है ना, इंग्लैंड के अंडर में ही आता है। तो जो प्रिंस थे वेल्स के, वो यहाँ पे आ, इंडिया में आने वाले थे, तो उनका कोई अच्छे से स्वागत नहीं किया, उल्टा हड़ताल कर दिया गया था, तो अच्छे से स्वागत नहीं हो पाया। और ये जो है धीरे धीरे पूरा आ, जो है फैलने लगा धीरे धीरे। एंड साथ ही में जो मूवमेंट है ये जितने भी आसाम थे वहाँ पे फैलने लगा, जो बंगाल के साइड के लोग थे, वर्कर थे, वहाँ तक फैलने लगा और धीरे धीरे बहुत सारी चीज़ें होने लगा। तो ब्रिटिश ने ये सोचा कि यार ऐसे चलता रहेगा तो बहुत ज़्यादा हमें भारी नुकसान होने वाला है, तो कुछ ना कुछ मुझे एक्शन लेना पड़ेगा, बहुत सारी चीज़ें सोचनी पड़ेगी। तो यहाँ पे क्या हो गया कि फरवरी 1922 में, 1922 में, उसके एक साल बाद फरवरी 1922 में क्या हो गया कि जो पुलिस थे उन्होंने क्या किया, एक ओपन फायर करने, जैसे मैंने जलियांवाला बाग मैसेकर आपको बताया था कि वहां पे भी ऑर्डर दिया गया था, जितने भी लोग आंदोलन कर रहे थे सबके ऊपर बिंदास गोलियां बरसा गई थी और बहुत सारे लोग, 400 के आसपास लोग मर गए थे। सेम यहाँ पे एक और इंसिडेंट हुआ है कि जो है लोग शांति से अपना पीसफुल प्रोसेसन कर रहे थे, यहाँ पे आंदोलन कर रहे थे एंड यहाँ पे ओपन फायर कर दिया गया था। कहाँ पे किया था इस वक्त? ये किया गया था चौरी चौरा में। आपको पता होगा, अगर चौरी चौरा नहीं पता है तो कोई बात नहीं, चौरी चौरा आता है गोरखपुर में, ठीक है, चौरी चौरा आता है गोरखपुर में, जो कि उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं, यूपी, ठीक है ना, उत्तर प्रदेश, चौरी चौरा गोरखपुर में। यहाँ पे फिर से जो है वो एक तरीके से ओपन फायर हुआ था यहाँ पे एंड बहुत सारा जो गुस्सा है लोगों का वो फिर जाहिर हुआ था कि लोगों ने सोचा यार अब बस हो गया, अब हम कुछ तो करेंगे। तो अब अब जो लोग थे वो शांति से कर रहे थे, लेकिन वो भड़क गए, क्योंकि यार फायर होते हुए देख के तो ऑब्वियसली कोई भी भड़केगा। तो यहाँ पे ये लोग ने एक तरीके से अगेंस्ट में जो पुलिस लोग जो फायरिंग करते थे उसके अगेंस्ट में भी क्रॉस फायरिंग करना शुरू किया और यहाँ पे जो लोग गुस्सा हो गए थे तो उन्होंने बहुत सारे जो ऑफिसर्स थे उनके ऊपर हमला किया और लगभग उस दौरान 22 पुलिसमैन यानी 22, ठीक है, 22 पुलिसमैन जो है वो क्या हो गए, मर गए। क्योंकि यहाँ पे जो लोग थे वो बहुत गुस्से में आ गए, क्योंकि यार कब तक चलेगा कि कब तक हम सहन करके लेंगे, तो गुस्सा तो आ ही जाता है। तो 22 पुलिसमैन जो है वो किल्ड हो गए, लोगों ने उनको मार दिया, 22 पुलिस वाले जो है मर गए एंड जिसके वजह से गांधी जी बहुत ज़्यादा हर्ट हुए। क्यों गांधी जी हर्ट हुए? क्योंकि यार ऑब्वियसली गांधी जी का मेन मोटो क्या था, जो रास्ता था गांधी जी का वो क्या था, अहिंसा, नॉन वायलेंस, यानी मुझे वायलेंस नहीं चाहिए। लेकिन ये लोगों ने इनकी बात नहीं सुनी और 22 पुलिस वाले को मार गिराया। क्यों मार गिराया? क्योंकि गुस्सा आ गया था। तो लेकिन गांधी जी का मानना यह था कि कुछ भी हो जाए हमें अपना गुस्सा नहीं दिखाना है, हमको अपना शांति से आंदोलन चुपचाप करते रहना, ये गांधी जी का मानना था। लेकिन ये लोग को भी गुस्सा आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल कोई आपको एक चमाट मारा आप शांत रहोगे, दो चमाट मारा आप शांत रहोगे, तीन चमाट मारा, लेकिन एक टाइम आएगा कि आपको गुस्सा आ जाएगा और आप भी उसको चमाट लगा दोगे। सही बात है ये चीज़। तो सेम वही चीज़ हुआ होगा और गांधी जी इसके वजह से हर्ट हो गए। गांधी जी बहुत गुस्सा है गांधी जी को भी, और गांधी जी हर्ट होके फिर लगभग वही ट्वेल्व फरवरी 1922 में, ठीक है ना, 12 फरवरी में 1922 में क्या हुआ, गांधी जी जब हर्ट हो गए तो उन्होंने फिर Non Cooperation Movement था इसको सस्पेंड कर दिया। क्या कर दिया, ये Non Cooperation Movement को सस्पेंड कर दिया, क्योंकि गांधी जी ने जब बोला कि हम Non Cooperation Movement के थ्रू शांति से आंदोलन कर रहे थे तो आपको ये चीज करने की क्या जरूरत है, तो उनको जब बुरा लगा तो उन्होंने क्या कर दिया, कैंसिल ही कर दिया, Non Cooperation Movement को ही सस्पेंड कर दिया। फिर बाद में क्या हुआ कि गांधी जी को अरेस्ट कर लिया गया। अब गांधी जी को अरेस्ट क्यों किया, तो एक वक्त था जिनका डेट है मार्च 1922, ठीक है ना, उसके कुछ एक महीने बाद ही समझ लो, मार्च में 1922 में गांधी जी को क्या कर दिया गया दोस्तों, अरेस्ट कर दिया गया। क्यों कर, कर दिया गया? क्योंकि गांधी जी ने तीन आर्टिकल लिखा था एक तरीके से यंग इंडिया में, ठीक है ना, यंग इंडिया जो था उसमें आर्टिकल अपना लिखा था, ठीक है ना। ऐसे आर्टिकल्स लिखते थे कोई भी व्यक्ति, कोई भी लीडर्स जो है अपने आर्टिकल्स लिखते थे, जैसे न्यूज़पेपर वगैरह में, मैगजीन्स वगैरह में। तो उन्होंने यंग इंडिया में क्या लिखा था, एंटी नेशनल आर्टिकल्स लिखा था। एंटी नेशनल मतलब क्या होता है कि जो सरकार है उस वक्त उसके खिलाफ लिखना। तो गांधी जी ने तीन आर्टिकल लिख दिए थे, जिसके वजह से गांधी जी को अरेस्ट कर दिया गया था एंड बाद में उनको कोर्ट लेके जाया गया, स्पेशल कोर्ट जो कि सेटअप हुआ था अहमदाबाद में, ठीक है। और गांधी जी को छह साल की सजा सुनाई गई थी, यानी कि छह साल जेल में डाल दिया था, सिक्स ईयर, सिक्स ईयर्स जेल हो गई थी। किसको? गांधी जी को, इस दौरान मार्च 1922 में। अब जेल हो गई तो गांधी जी अपना सजा जो है काट रहे थे। गांधी जी सजा जब काट रहे थे, बाद में क्या हो गया कि गांधी जी की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब हो गई। तो उनके इलनेस की वजह से, उनके खराब तबीयत की वजह से गांधी जी को फिर रिहा कर दिया गया। कुछ समय के बाद गांधी जी को जो है वो रिहा कर दिया गया। एंड गांधी जी ने फिर से नॉन कोऑपरेशन जो मूवमेंट है यहाँ पे, उसके लिए बहुत सारे प्रोग्राम्स रखे, यानी कि उन्होंने बहुत सारे चीज़ फिर सोच विचारा कि आगे कैसा करना है, एंड बहुत सारी चीज़ें इसके लिए उन्होंने गांधी जी ने यहाँ पे की, ठीक है। तो यहाँ पे जो है अपने देशवासियों को कैसे एक साथ लेना है, हिंदू मुस्लिम यूनिटी को एक साथ कैसे रखना है, ठीक है ना। फिर जो अल्कोहल था, जो अल्कोहल मतलब जो मदिरा शराब जो हम लोग बोलते हैं उसका कंजम्पशन ना हो, ये सब चीज़ के खिलाफ। फिर वो अनटचेबिलिटी जो अछूत अछूत का वो सब चल रहा था हमारे देश में, उसको भी बाहर निकालना है, ठीक है ना। फिर कैसे जो हमारे देश के जो चीज़ें होती है, जैसे खादी प्रोडक्ट्स वो हम लोग बोलते हैं, खादी आपको पता होगा, तो हम विदेशी चीज़ को अपनाएंगे नहीं, अपने देश के चीज़ों को अपनाएंगे। तो खादी प्रोडक्ट्स को कैसे प्रमोट करना है, नेशनल एजुकेशन के ऊपर कैसे ध्यान देना है, यानी इंडिया में जो पढ़ाई होगी उसके ऊपर कैसे ध्यान देना है, ये सब चीज़ के ऊपर कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम जो है महात्मा गांधी ने शुरू किया और नेशनल मूवमेंट जो था वो और ज़्यादा मजबूत होने में आ गया, ठीक है। फिर इसके बाद आया दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जिसका नाम था स्वराज पार्टी। तो ये स्वराज पार्टी क्या है एग्जैक्टली और इसका क्या रोल रहा है हमारे इंडिपेंडेंस में, तो स्वराज पार्टी ये सब चीज़ हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों आज नहीं, हमारे अगले लेक्चर में, यानी कि एक और लेक्चर में लूंगा दोस्तों, इसका नाम रहेगा लेक्चर नंबर फोर, जिसमें हम लोग बाकी के जो चीज़ें हैं वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो बस आप लोग हमारे साथ बने रहना। तो आज का वीडियो इसी के साथ समाप्त करता हूं। उम्मीद करता हूं कि आपको खलीफत मूवमेंट क्या था, Non Cooperation Movement क्या था, साथ ही में प्रोग्रेसिव क्या क्या प्रोग्रेस हुए थे ये सभी चीज़, और साथ ही में क्या क्या हमने डिस्कस किया रिगार्डिंग द थिंग जो महात्मा गांधी जी के दौरान हुआ, ये सभी चीज़ उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया। तो आज का वीडियो इसी के साथ समाप्त होता है। Thank you so much for watching this video and उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। एंड जाते जाते यही बोलना चाहूंगा दोस्तों, अच्छे से पढ़ाई करो। Happy Diwali to all of you. First of all Diwali आने में बस कुछ ही दिन बचे हैं, कुछ ही दिन मतलब जब ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ उसके अगले दिन ही दिवाली है। तो लाइक हैप्पी दिवाली एवरीवन। उम्मीद करता हूँ कि आपकी दिवाली बहुत अच्छे से जाए, सुखी जाए और सेफ जाए, ठीक है। तो thank you so much and video आपको पसंद आया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों, शेयर जरूर से कर देना, अपने सारे दोस्तों को शेयर करो, फटाफट रिलेटिव्स को शेयर करो, बताओ कि कितना बेहतरीन हिस्ट्री है हमारा, इसको पढ़ना चाहिए, आपको नॉलेज होना चाहिए, इसीलिए वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। एंड साथ ही में अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.